हेलो दोस्तों चलिए तो हम लोग बात करते हैं मद्धपदेश सामान ग्यान के बारे में देख रहे हैं अब बात करते हैं मद्धपदेश के परीपेक्च में के उसी के बारे में तो यह अभी सभी आकड़े आप लोगों को बता दें पुराने हो चुके हैं इन्हें नहीं के बारे में बताते हैं अब लोगों को धान धान की किसम क्या है X1, X-1, R-2, R-4, R-10, R-11, R-12, मतलब X-1, R-2, R-4, R-10, R-11, R-12 दलहन, ग्वालियर 3, वजयन 21, वजयन 24, T-3, JP, JP 355, R-5, सभी चने की किसम है अरहर की, तूर की खरवों 2, प्रभाव, मुक्ता, ग्वालियर 3, टाइप 21, अलसी जवाहर की बात करें, तो जवाहर 17, जवाहर 552, जवाहर 1, जवाहर 7 सुया भी इन की बात करें तो पंजाब 1, अंकुर, गॉरब और दुरगा, कपास की बात करें तो खन्डपा 2, मालज़री, सक्कर 4 अब बात कर लेते हैं हम लोग मद्धपेदेश में किरसी की जलवाई विक एबन भोगोलिक दसाएं तो यह फसल हो गए वर्सा हो गई तापक्रम और मिट्टी तो ग्याहूं की बात करें हम लोग ग्याहूं के लिए बर्सा की जरूरत कितने होती है 75 से 100 सेंटीमेटर ताप मान कितना चाहिए 15 से 26 सेंटीगेट मिट्टी कौनसाी दौ्वमट हलकी कछारी चावल के लिए बरसा चाहिए 125-200 cm, तामान चाहिए 25-26 cm, यहां दौमत मिट्टी, दल्दली, चिकनी मिट्टी चाहिए इसके लिए चना की बात करें, तो चना के लिए बरसा चाहिए 100-200 cm, तामान चाहिए 20-26 cm, काली और जलोड मिट्टी चाहिए कपास की बात करें तो 60-100 cm बरसा 20-25 cm ग्रेट तामान काली और जलोड मिर्दा की दिरूरत होती है तूर की बात करें तो 100-200 cm बरसा चाहिए 20-26 चाहिए तापकरम और चिकनी दोमट मिट्टी चाहिए ज्वार की बात करें तो 75-100 cm बरसा 25-26 पितिसच चाहिए 15-26 चाहिए तापकरम ठीकनी दोमट कछारी मिट्टी चाहिए आगे बात करते हैं वो गन्ना की वर देख लेते हैं गन्ना के लिए 100-200 cm बरसा 15-24 cm चाहिए तापमान और हलकी दोमट चिकनी मिट्टी जरूरी होती है अब मद्द पिदेश के किरसी चेतरों की बात करें मदपिदेश के कृस्चि छेतने, किरसी बिभाग द्वारा मदपिदेश को पांच किरसी बिभागों में पिरदेशों विभाजित किया गया फश्चिम में काली मिट्टी का मालबा पिदेश जिन में मंदसौर, नीमच, रतलाम, जाबुगा, वडवानी, हर्दा, धार, देवास, उज्जैन, साजापूर, इंदौर, खंडवा, खरगोन, आदी, जुआर, एवं कपास के प्रमुक्षेत हैं फिर उत्तर में जुआर, ग्यहूं का प्रदेश, तो ये मुरेना, सिवपूर, भेंड, ग्वालियर, दतिया, सिवपूरी, गुना, चतरपूर, टीकमगड, जिलाब हैं, एक अन्न प्रदेश, छिदबाड़ा, तथा बैतूल में भी है फिर मद्द ग्यहूं का प्रदेश, इसमें भोबाज, सिहोर, होसंगबाद, नरशिंगपूर, रायसेन, विदीशा, सागर, दमोजली सामे लें, फिर चावल ग्यहूं का प्रदेश, इसमें उत्तर में गन्ना, उत्तर में पन्ना, सतना, कटनी, उमरियास, जवलपूर, के दच्छंड तक ही पेटी सामल हैं फिर पांच बाहें संपूर पूरी मद्य प्रिदेश चाबल का प्रिदेश इसमें रीवा सीधी सैडोल डिंडोरी मंडला वालागाट आधी जिले संबले थे आंगे बात करते हैं प्रिदेश के ग्यारा किर्सी जलवाई प्रिदेश हैं जिनमें बोपाल जवलपूर रीवा ग्वालियर सागर इंदोर खंडवा जाबुआ रतलाम सिबनी बैतूल सामिल हैं फिर हैं मद्य प्रिदेश में ऑपरेशन फ्लेड मद्य प्रिदेश में 1980 से आनंद मॉडल से पेड़ा लेकर ऑपरेशन फ्लेड के दुतिये चैन को प्य फसलों अत्वा क्रिश्मों के इस्थान पर लापकारी दलहनी या तेलहनी फसलों उन्नत एवं बिपुल उत्पादन देने वाली फसलों की बीच उपलब्द कराना हैं फिर मात्पूर बिंदू मद्य प्रिदेश के प्रिक्ष में देखते हैं मद्य प्रिदेश में 69 Depth सुयाबीन उत्पादित होता है इसलिए मद्य प्रिदेश को सुयापिदेश भी बोलते हैं मद्य प्रिदेश में सबसे इख उत्पादन होता है सुयाबीन का मालबा कपथार गय हूं का सबसे बड़ा उत्पादक छित है सरबादिक मुमफली का उत्पादन खरगण झि लिये में होता है याद रखे मैं चने का पिरम खुत पाद दक्षित जस से जह कब फिऊंडान सेंद ग्वालियर में सहकारी छित में कीट ना सक्सायंत कटनी में है याद रखिए आंगे दिखते हैं फिर्देश में फीली किरांती का संबंद सरसों अलसी और सोयावीन के उत्पादन से हैं महला किसानों के फिसिच्छन की योजना डैनमार्क सरकार की सहायता से संचाले थे मद्विदेश में रभी की फसलों को उनालू भी कहते हैं याद रखिए रभी की फसलों को उनालू कहते हैं यह फसलें अक्टूबर नवंबर में बोई जाती हैं तथा मार्च अफरेल में काटी जाती हैं ठीक है रभी की फसलों में गेहूं चना मतर अलसी तेओडा सरसो आदी प्रमों के खरीब की फसलों को स्यालू कह याद रखिए रभी की फसल को उनालू कहते हैं और खरीब की फसल को स्यालू कहते हैं ठीक यह फसलें जुलाई अगस्त में बोजियाती हैं को नवंबर दिसंबर में गाटी जाती भरीब की फसलों में चावल मक्का बाजरा ओरद मूंग तूर, कपास, तिल, मुंफली, सोयावीन, जुआर सामिल है रभीबा खरीब के मद्ध में उगाई जाने वाली जायद फसलें खरबूज, तरबूज, ककड़ी, खीरा की फसलें हरी, तरकरी, सबजी, पिर मुक्जायद फसलें विसमें सरवादिक पिदेश में सरवादिक किरसी जूत का आकार हरदा जिला में है याद रखना, पिदेश में नियूंतम जूत का आकार कटनी एवं नीमच में है जानदा कहा है, सरवादिक जूत हरदा जिले में वो कम है, कटनी और नीमच में खंडवा खरगोन को सफेद सोना का पास छित कहा जाता है कि नहीं खंडवा और खरगोन को देश की सरवादिक परती भूमी मद्धिदेश में है याद रखना सरवादिक सुद्ध किरसी भूमी बाला जिला है उज्जेन सरवादिक सुद्ध किरसी भूमी बाला जिला कुन सा है वो जैन नियुनितम सुद्ध किरसी भूमी बाला जिला है मंदला जिला राज जी की सिचाई की दिरिष्टी से देश में 13 वा इस्थान है मद्पधिस का राज और वरक पेयोग की दिरिष्टी से देश में 21 स्थान पर है मत्विदी राज में सरवादिक छेतफल पर सोयावीन की खेती की जाती है दूसरे स्थान पर ग्यहूं काया जाता है उत्पादन की दिरिष्टी से राज की फसलों का घटता हुआ करम इस पेकार है ग्यहूं उसके बाद सोयावीन, चना, चावल, मक्का, कपास एबं जुआर किर्सी योग भूमी एक पितीसत भाग पर साख सब्जी पैदा की जाती है मत्विदिष में ठीक है दालों की छेत फल में बिद्धी सरवादिक चने की छेत में हुई है ग्यहूं का सरवादिक उपज मुरे दर मुरेना जिली में पाई जाती है पिद्धी समें चावल का सरवादिक उपज दर ग्वालियर जिली में दालों का उत्पादम बढ़ाने के लिए बस 1998 निन्यान में राष्टिय दलहन विकास योजना प्यारम की गई थी राज में सुयावईन की किरसी देवास जिली में फ्यारम हुई थी राज में सुयावईन की किरसी देवास जिली में फ्यारम हुई राज में उमरिया कटनी जिलों को छोड़कर सभी जिलों में सुयावईन की किरसी की जाती है दो जिलों को छोड़े कौन-कौन से हैं हो ओमरिया और कटनी फिदेश को ग्यारा सस सहयोजन पिदेशों में विभाजित किया गया गेहूं चना सहयोजन पिदेश राज का सबसे बड़ा सस सहयोजन पिदेश है यह पूरवी मालवा एबन बुंदेल खंडचेत में शते थे राज में सन 1960 में सरवपिथम मंडी अधिनियम पारित किया गया था अब बात करते हैं हम लोग फहले हैं हम लोग फसलों को देख लीते हैं ठीक है उसके बाद देखते हैं कुछ तो रकवा हो गया और उतवाधन हो गया थीक है तीन जीलों में रकवा के सबसे वाला गाट सिवनी मंडला और सबसे कम नीमच नीमच इंदोर नीमच साजापूर तो धान सबसे जांदर कहा होती है कि रकवा के सबसे बालागाट सीवनी मंदला और नियुनतम इंदोर नीमच साजापूर में और उत्पादन में चपल धान तो बालागाट सीवनी मंदला और नियुनतम उत्पादन में इं मचा अंँ उसंगाबाद वीदीभ Divya sıropor मं पिंथमस्थान है तीन जिले नियूनतम जिले 3 दीन sampson turning पूरानपूर भालाघाट sipon Paraha 5 पूर अध्रबादन की द्षटी में तो कि हली से आफटम तीन जिले paid 30 अनुपपूर मरिया ठीग przeci'ret coriander की की बात करें होगो है चना में ओजेन सागर विदीशण पितम तीन ले रखवा मैं और निवुणत में बुर्हांपुर अनूपुर स्थीजर अधूँ जाहएं से जाना पितम निवुण्तम पर हैं निवुणत उत्वादन में पिथम 3 जले जाबुआ रतलाम चिदवाड़ा नियूंतम है मुरेना बेंड ग्वालियर जुआर की बात करें तो खर्गॉन बढ़वानी चिदवाड़ा है रकवा के इसाब से पिथम 3 जले नियूंतम 3 जले है वालागाट मंडला डेडोरी उत्वादन की इस पिथम 3 जले उजयन साजापूर सागर नियूंतम है सिंग्रोली भिंड बालागाट उत्पादन की दिरिष्टी से पिथम 3 जले उजयन साजापूर सागर नियूंतम 3 जले सिंग्रोली भिंड बालागाट सरसो राई सरसों के इसाब से रकवा में पिथम 3 जले मुरेना भिं नियून्तम है होसंगबाद भोपाल रायसें कपास की बात करें तो खरगोन रकवा में उत्पितम तीन जले खरगोन धार खंडवा नियून्तम है नीमच उज्जैन से उपर और उत्पादन में पितम तीन जले खरगोन धार खंडवा नियून्तम है नीमच उज्जैन से उपर गर्णा में हैं नरसंग पूर छिदवाड़ा बैतूल निउन्तम जले हैं उमरिया जिंडोरी विदीशा उत्पादन में पिथम तीन जले नरसंग पूर छिदवाड़ा बैतूल सहडोल छितरपूर पन्ना निउन्तम है तीन जले मिरच की बात करें तो खरगोन में सबसे जाना फिर बढ़वानी में खंडबा में रकभा के साथ से और रकभा के साथ से नियुन्तम है ग्वालियर भेंड मोरेना गुना गुना ग्वालियर भेंड गुना उत्पादन में बात करें तो खंडवा, धार, घरगोन और नियून्तम हैं ग्वालियर, उमरिया, बेंड़ फिर है अधरक अधरक में रकवा गेसाब से पिथम जिले हैं छिदवाड़ा, खंडवा, टीकमगर और नियून्तम हैं सिवपुरी, गुना, असोगनगर उत्पादन के साब से छिदवाड़ा, खंडवा, टीकमगर और नियून्तम हैं सिवपुरी, गुना, असोगनगर लहसोन के बारे में बात करें तो रकवा के साब से पिथम तीन जिले हैं मंदसोर, उज्जन, रतलाम, नियून्तम हैं दतिया, डिंडोरी, मुरहनपुर उत्पादन के साब से पिथम तीन हैं जिले, रतलाम, मंदसोर, उज्जन, नियून्तम हैं दतिया, मुरहनप, डिंडोरी, धनिया की बात करें तो धनिया में पिथम रकवा के साब से पिथम तीन जिले हैं साजापुर, गुना, राजगर, नियून्तम हैं गौालियर, उमरि या ठीकम्गड आलू के साफिरे बात करें तो पिथम रखवा के साफिर तीछ ले हैं उन्दोरदेवास साजापुर नियूंतम है नीमच वढवानी जहावगा उत्वादन में पि JUST ले इंदोरदेवास चिदवार्डा नीमच दिण्धोरी वढवानी नियूंतम हैAL likely आँगे बात करते हैं, लोग, सकरकंद में देख ले, सकरकंद में है, दमवोट, टीकमगड़, छतरपोर, रकषबा के साप से नियुनदमपाद वहज़़ और ऱ।ा संगःवाद, चतरपोर, नियुनदम साजापूर खंडवा सतना पितंपर है ग्वालीय मुरेणा से उपर निव्न पर है उत्पादन के इसाब से पितंप दिए खंडवा सागर्शापूर ग्वालीयर से उपर धतिया अंद्पर ठीक है यहां कि बात कर लेते हैं पसुर या कोकुट के पालन के बारे में राज में पसु मो में सबसे बड़ी संख्या है बक्रियों की मत्वितिस में राज में पसु घनत है 110 पिती बर किलो मीटर राज में सरवादिक पसु घनत टीकमगड में नियुनतम पसु घनत है होसंगाबाद जिले में तो याद रखे, राज में सरवादिक पसू घनत कहा है, टीकंबड जिले में, नियूंतम कहा है, खौसंगावाद जिले में, राज में सरदवादिक पसू संख्याद सीधी जिले में है, नियूंतम है, बुरहानपुर जिले में, राज में सहकारी डेरी विकास काकरम की मालबा पठार को क्या कहा जाता है प्यदेश का गेहुं भंडर मद्ध प्यदेश में सरवादिक नाइट्रोजन और वरकों का प्योंग किया जाता है मन्द्ध पदेश में अ मन्धे बहुमी बिकास निगम किश्तापना 1977-1977 में अठारवी पसुग गड़ना की अनुसार पिछली पसुग संगड़ना की तुल्लामे गौवन्स ग्यारा देसमलो साथ भैस बस बीस देसमलो पचास पिती सत की बिद्धी हुई है किर्सी जलबाई च्छित की आधार पर मदबिदे साथ प्रिजिनन च्छित है कलोर संगोपन का एक नम इसके अंतरत उन्नत नसल की बच्चियों को बच्चियां को पोसित कर गायों में परिवर्थित होने के बाद पसुग पालकों को पिदान करना नंदी साल आई हो जिना 2006 से उद्देश इसका ग्रामीड च्छित्रों की गोवन सी है पसुग में पसुगों में नसल सुधार है तू अब बात कर लेते हैं हम लोग पिरमुक फसलों में मद्विदेश का देश में पिद्थम इस्थान ठेगर दो हजार ग्यार अit बार एक कर्मक साथ गयहों दुटिय स्थान पर हैजावल सरवादिक होता है चावल ग्राटी छित्त में चावल की बात करिए तो छटे स्थान पर है बगयल कंड उत्तर पूर में होता है सोयावीन पिथम स्थान है मद्ध पिदेश का पश्चिमी मद्ध पिदेश में होता है ते लहन की बात करें तो पिथम है पश्चिमी मद्ध पश्चिम मद्ध पिदेश में होता है दलहन में भी पिथम है मद्ध पिदेश उत्तर मद्ध मद्ध पिदेश में होता है जुआर में तितिय इस्थान पर है उत्तर पश्चिम मद्धिपदेश में होता है चना में पित्थम इस्थान पर है उत्तर मद्धिपदेश में होता है कपास में चतुरत नमबर पर निवाडचित एवं मालबा में होता है सरसों में दुतिय श्थान पर मुरेना गौली अर्भिंड में होता है तो याद रखना सुयावीर में पहली नमबर पर तिलहन में पहली नमबर पर दलहन पहली नमबर पर और चना में पिथम नमबर पर अब बात करते हैं हम लोग गेहू के बारे में फिर मोग फसल उत्पादक जिलों के बारे में उत्पादक जिली और फसल ग्यहूं की बात करें तो होसंगबाद, विदीसा, सतना, सागर, रीवा, हरदा, सिहूर में होता है उत्पादक जिली है चावल की बात करें तो बालगाट, मंडला, सहडोल, वेतूर, रीवा, सीधी, स रतनास चिदवाड़ा में होता है मक्का की बात करें तो चिदवाड़ा जाबुगा खरगोन बढ़वानी में होता है जवार की बात करें तो खरगोन बढ़वानी मंदसोर रतलाम उज्जन में होता है चना की बात करें तो विदीशा नर्चिंगपूर रायसेन गुनाक में होता है तुगर की बात करें तो सीधी चिदवाड़ा बैतूल राइसन में होता है सुयावीन की बात करें तो उज्जेन साजापूर राजमड देवास धार हर्दा में होता है राई सरसों की बात करें तो मुरेना भिंड सेवपर वालियर में होता है तिल की बात करें तो सी प्याज की बात करें तो खंडवा में आलू की बात करें तो इंदोर में होता है प्याज कहा होता है खंडवा में आलू होता है इंदोर में अफीम होता है मंदसोर में याद रखी अफीम कहा होता है मंदसोर में गाजा सबसे ज़्यादा खंडवा और बुरहानपुर में आगे बात करते हैं किरसी छेत्रों की प्रमुक्त संस्थाएं एवं केंदों के बादि में तो राष्टिये धान अनुसंधान केंद का हैं इंदौर में मुख्याले इसका राष्टिये धान अनुसंधान केंद की बात कर रहे हैं चावल अनुसंधान केंद का हैं, बढ़वानी में, भारत का कटक में हैं, कपास अनुसंधान केंद इंदोर में हैं, किरसी अभियान्त की अनुसंधान केंद का मुक्याले भोपाल में हैं, याद रखिए, किरसी अभियान्त की महाविध्याले का हैं, जवालपूर में हैं, उ मवेसियों का चारा बनाने का सेंद का हैं धार जिली में भारत का पित्थम जैविक्खेती इकाई का हैं इंदोर में जवाहलाल नहरू क्रिसेविस्विद्याले का हैं जवलपुर में 1964 में इस्तापित हुआ था अंतर राष्टिये मक्का एवं गयहू अनुसंधान केंद का है खमरिया जवलपुर में पिस्तावे थे डेरी स्टेट डेरी स्टेट केंद का हैं परियट जवलपुर में राष्टिये अंगूर अनुसंधान ए रतलाम में पिस्तावे थे याद रखना अब देख लेते हैं मद्यप्यदेश के किरसी प्रमुक संगठन एवं यूजना हैं मद्यप्यदेश बीज तथा फारम विकास निगम ए उननीस सो असी में स्थापना हुई इसकी भूपाल में मद्यप्यदेश किरसी उद्यो विकास निगम उननीस सो नतर सतर में स्थापना हुई याद रखना मद्यप्यदेश राज भंडार ग्रह निगम उननीस सो अंठावन में स्थापना हुई लगू किरसक विकास अधीकरण उननीस सो इकतर में स्थापना हुई भूमी विकास निगम, 1977-78 में इसकी स्थापना हुई, राज पसुधन एवं कुकड विकास निगम, 1982 में इसकी स्थापना हुई, सहकारी डेरी विकास काईकरम, 1975 में इसकी स्थापना हुई, मद्पिदेश राज बीज प्रमाडी करन संस्था, 1980 में इसकी स्थापना हुई, मद्पिदेश र पलराम ताल योजना 2007 में इसकी स्थापना हुई थरश्ट पर योजना 1989 में इसकी स्थापना हुई राष्टिय किरसी वीपा योजना 1999 2000 में इसकी स्थापना हुई उद्यान की मिसन 2006-07 में इसकी स्थापना हुई अन्य पूर्णा सूरजधारा योजना 2001-2001 में शुरू हुई ठीक है अब बात कर लेते हैं मत्पदेश में पसू संख्या तो बकरी की लाख में देख रहा है पितिसत में तो छेत्र दसमलो सरसट लाख है 22.60 बेल की बात करें तो सरसट दसमलो 83 लाख 20.60 है बेल बच्छडा बच्छडियों की बात करें तो संताउन दसमलो 54 लाख 16.90 पितिसत है गाय की बात करें तो 55.92 लाख 55.92 लाख 16.30 है बेल की बात करें तो 37.5 लाख 10.90 पितिसत है पाड़ा पड़ियों की बात करें तो 30.93 लाख 9.10 पितिसत है बेल की बात करें तो 5.86 लाख सुगर की बात करें तो पात दसमलो 82 पितिसत एक दसमलो पात दसमलो 82 लाख है और पितिसत कितना है एक दसमलो 70 पितिसत बहसा की बात करें तीन दसमलो दो लाख जीरो दो लाख है और 00.90 पितिसत है गोड़े की बात करें तो 00.90 पितिसत नब्य लाख पितिसत में बात करें तो 00.30 पितिसत प्रीक है चलिए तो यह था हमारा किर्सी से सम्मंदित मदफदिस के परिफिक्च में ठीक?